आज साइंस का एक छोटा सा टॉपिक है। आपको पता है कि कोरोना का समय चल रहा है, जिसमें लोगों को बहुत ज़्यादा सांस की प्रॉब्लम्स होती है तो उन्हें oxygen देना पड़ता है। तो आज हम उसी के बारे में सीखेंगे, जो oxygen दिया जाता है कब कितने प्रकार के दिए जाते हैं, क्या उसमें केवल oxygen रहता है या कुछ और भी रहता है। जो oxygen का सिलेंडर आता है हम उसको type of oxygen cylinder सीखते हैं, कितने प्रकार के oxygen sylinder होते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए आपका क्या है oxygen sylinder. ये जो आपका oxygen sylinder होता है ये बेसिकली आपको ध्यान से देखिए, आपका जो इन्वायरमेंट होता है, इन्वायरमेंट पूरा, उसमें क्या होते हैं, बहुत सारे गैस हैं। बात करें तो 78% क्या होता है, नाइट्रोजन होता है, और oxygen क्या होता है, 21%, oxygen 21%। अगर इनको हम काउंट करें तो कितना हो गया, 99%, बचा क्या 1%। यानी 1% में पूरी की पूरी दुनिया सिमट गई। 1% में जितने भी गैस हैं, आप पीरियोडिक टेबल देख सकते हैं, इतने सारे गैसेस हैं। अगर मैं वहाँ पे नाइट्रोजन और oxygen को छोड़ दूं तो जितनी भी गैसें बच गई 1% में सिमट गई। अब देखो 1% में कितनी सारी गैसें आ गई हैं। तो आप इतना ध्यान रखिए, नाइट्रोजन 78%, oxygen 21% और बाकी सब 1% में होते हैं। तो ये इतने गैस है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होता है और यहाँ पे oxygen. तो क्या हम केवल oxygen लेते हैं या किसी और के साथ लेते हैं? तो ध्यान देना, कभी भी oxygen, व्यक्ति को कभी भी oxygen नहीं दिया जाता है। तो यहाँ पे देख समझते हैं हम क्या क्या होता है। तो ये बेसिकली आपके कई प्रकार के होते हैं। जैसे पहला आपका होता है, अगर आप कहीं पहाड़ पे जाते हैं या पर्वत पे जाते हैं, पर्वत या पहाड़ पे जाते हैं, ये कंडीशन ये होती है। दूसरी कंडीशन हो सकती है अगर आप समुद्र में जाएं, समुद्र में। तीसरी कंडीशन ये हो सकती है समुद्र में काफ़ी गहराई पर, कहाँ, समुद्र में लगभग 300 से 400 मीटर की गहराई पे, 400 मीटर की गहराई पे। नेक्स्ट आपका हो सकता है जो बहुत ज़्यादा फेमस है आपका वेंटिलेटर, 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 क्लियर है। तो ये चार जगहों पे oxygen का यूज होता है। पर्वतों पर जब जाते हैं बहुत ज़्यादा, समुद्र में जब जाते हैं, समुद्र में 300 से 400 मीटर के नीचे जब जाते हैं, और फिर वेंटिलेटर। तो एक एक करके हम समझते हैं। देखिए आपका पहला क्या है, पर्वत पहाड़। पहाड़ पे जब हम जाते हैं तो इसमें क्या होता है, आपको जो oxygen दिया जाता है, oxygen O2 होता है, इसके साथ साथ आपका नाइट्रोजन भी रहता है। oxygen के साथ साथ क्या रहता है आपका, नाइट्रोजन भी रहता है। अच्छा, इसके बाद आप ध्यान दीजिएगा समुद्र, समुद्र में जब जाते हैं तो यहाँ पे oxygen के साथ साथ इसमें भी क्या दिया जाता है, नाइट्रोजन दे दिया जाता है। कभी भी oxygen अकेला नहीं रहता। लेकिन जब समुद्र में हम 300 से 400 मीटर की गहराई के नीचे, यानी काफ़ी ज़्यादा समुद्र के अंदर जाते हैं, तो वहाँ पे हम oxygen के साथ नाइट्रोजन का प्रयोग ना करके हम हीलियम का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं हम? हम हीलियम का प्रयोग करते हैं। ठीक है, oxygen का प्रयोग ना करके हम हीलियम का प्रयोग करते हैं। अगला क्या है, वेंटिलेटर। वेंटिलेटर पे जब हम जाते हैं तो यहाँ पे oxygen के साथ साथ यहाँ भी हम हीलियम का ही प्रयोग करते हैं। ध्यान देना, अब यहाँ पे समझिएगा, अब यहाँ पे oxygen तो सबके साथ है, लेकिन यहाँ पे दोनों में नाइट्रोजन और यहाँ पे दोनों में क्या जुड़ा है, हीलियम जुड़ा है। अब एक बात ध्यान से सुनिएगा, हमारे शरीर के, मनुष्य के शरीर को कभी भी oxygen अकेले लेने की क्षमता नहीं है। कभी मनुष्य का शरीर oxygen अकेले नहीं ले सकता, हालांकि उसने कभी लिया भी नहीं। आप इन्वायरमेंट में सांस लेते हो क्या oxygen लेते हो? नहीं, oxygen रहता है, oxygen के साथ साथ नाइट्रोजन भी जाता है आपके शरीर में और अन्य गैसें भी आपके शरीर में जाती हैं। यानी आपका जो फेफड़ा है वो कभी भी oxygen को अकेले ग्रहण नहीं किया है। इसी वजह से जब भी हमें सिलेंडर की जरूरत पड़ती है तो हम केवल अकेला oxygen नहीं लेते, उसके साथ कोई ना कोई गैस oxygen या हीलियम लेके चलते हैं। बस उनकी सिर्फ उनकी जो सिचुएशन है, शर्त है, ये है कि कहाँ पे हीलियम कहाँ पे oxygen, तो यहाँ कहाँ पे नाइट्रोजन और कहाँ पे हीलियम लेके चलेंगे। तो देखिए पहाड़ पर्वत पे जो पर्वतारोही होते हैं, जो पहाड़ों पे चलते हैं, जब बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे चले जाते हैं तो उन्हें oxygen की कमी महसूस होने लगती है। जब oxygen की कमी होती है तो वहाँ पे वो oxygen के साथ नाइट्रोजन का प्रयोग करते हैं। समुद्र में जब जाते हैं तो वहाँ पे भी oxygen की दिक्कत होती है, दबाव ज़्यादा बढ़ता है तो oxygen के साथ नाइट्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आपका है समुद्र में ही, लेकिन समुद्र में 300 से 400 मीटर के नीचे गहराई पे जाते हैं तो वहाँ पे थोड़ी सी और ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है। तो प्रेशर और ज़्यादा बढ़ने की वजह से उसमें oxygen के साथ साथ नाइट्रोजन ना मिला करके क्या मिला देते हैं हम, हीलियम मिला देते हैं। नेक्स्ट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट आ गया वेंटिलेटर। वेंटिलेटर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें oxygen के साथ हीलियम मिला जाता है। वेंटिलेटर क्या होता है यहाँ पे समझिएगा। जनरली इंसान अगर जब परेशान होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो क्या डॉक्टर लोग के पास जाता है, डॉक्टर लोग क्या कर देते हैं, oxygen लगा देते हैं, मास्क वाला सही हो जाता है, तो वो नॉर्मल रहता है। उसमें क्या रहता है, इंसान निकाल के बात भी करने लगता है, फिर लगा लेता है, बात करना है तो बोल भी लेता है, फिर से लगा लेता है, तो नॉर्मल सिचुएशन होती है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाता है इंसान, बहुत ज़्यादा सीरियस, उसके फेफड़े काम नहीं कर पाते, ठीक से सांस नहीं ले पाते, तब वेंटिलेटर का प्रयोग किया जाता है। वेंटिलेटर में क्या होता है, वहाँ पे जो भी पेशेंट होता है उसको मास्क लगाया जाता है, मास्क का मतलब जो भी oxygen वाला, और उसके नली को सीधा अंदर फेफड़े में डाल दिया जाता है। फेफड़े के अंदर सांस वाली नली में डाल के फेफड़े तक पहुंचा दिया जाता है और वहां से वो सांस लेता है, पंप करता है। तो ध्यान देना, ये बहुत सिचुएशन बहुत रेयर कंडीशन होता है, उसमें जब बचने की चांसेस बहुत कम रहते हैं, जब डायाफ्राम व्राम खराब होने लगता है इंसान का तब काम करता है। तो यहाँ पे यानी नली, सांस नली से डाल के पूरा फेफड़े तक पहुंचा दिया जाए, तो उसके लिए क्या बनाया गया था, पहले एक पंप आता था, यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसको क्या कहते हैं, दबाया जाता था, इससे दबा दबा के सांस दिया जाता था। उसके लिए एक व्यक्ति, नर्स या कोई इंसान वहाँ पे रहता था या डॉक्टर, उसको दबा के उसको क्या किया जाता, सांस दिया जाता था। अब उसमें दिक्कत ये आ गई, कहीं कहीं पे घटना ये घट गई कि कोई आया, मान लो कोई नर्स है घर पे, अभी मान लो उसके नर्स या डॉक्टर है, उसके हस्बैंड या वाइफ से किसी से झगड़ा उगड़ा हो गया, अब वो आया उदास बैठा है किसी सोच में, मान लो कोई नॉर्मल से व्यक्ति सोच में किसी को डूबा गया और दबाना भूल गया, तब तो निकल लेगा वो भी। पता चला गुस्से में मारपीट करके आया, लगा का एक दबाने जल्दी जल्दी तो क्या होगा, ऐसे में तो इंसान की डेथ हो जाएगी। तो ये सब प्रॉब्लम ना होने की वजह से फिर साइंटिस्टों ने क्या किया, थोड़ा सा इस पर और रिसर्च करके इसको ऑटोमेटिक बना दिया मशीन की मदद से। तो मशीन की मदद से बना दिया। अब वो मशीन क्या करता है, खुद उसके फेफड़े में सांस देता है और सांस को निकालता है, यानी वो दबाने वाला पुराना झंझट खत्म हो गया। उससे कई सारी घटनाएं हो गई, इंसानों की मौत हो गई, इस वजह से मशीन को बना दिया गया। तो आप ये वेंटिलेटर समझ सकते हो। अच्छा, ये वेंटिलेटर बहुत रेयर कंडीशन में लगता है, इस वजह से इसके साथ जो एक व्यक्ति परमानेंट रहता है, एक व्यक्ति परमानेंट इनको रखा जाता है आईसीयू में। कहाँ रखा जाता है इनको? आईसीयू में। आईसीयू का मतलब इंटेंसिव केयर यूनिट। आईसीयू का फुल फॉर्म होता है intensive care unit. Intensive care unit, intensive care unit में एक ना एक व्यक्ति जरूर रहता है। इंसान जब बहुत ज़्यादा गंभीर रहता है, अगर उसका ऑपरेशन करना तो उसको ऑपरेशन में रखा जाता है, ऑपरेशन थिएटर, ओटी जिसे हम कहते हैं, क्या ओटी, ऑपरेशन थिएटर। वहां से जब वो ठीक होता है तो उसको वेंटिलेटर में, अगर सांस की प्रॉब्लम है तो वेंटिलेटर में डाल देते हैं आईसीयू में। किसमें? आईसीयू में, इंटेंसिव केयर यूनिट, यानी केयर यूनिट, देखभाल करने वाला कक्षा, कमरा, ठीक है, जिसमें बहुत पर्सनल तरीके से उसको देखभाल किया जाए तो उसे आईसीयू कहते हैं। इसके बाद जब यहाँ से ठीक होता है तो उसको वार्ड में शिफ्ट कर देता है जहाँ पे बहुत सारे मरीज रहते हैं। तो ये था आपका oxygen sylinder. तो एक बार मैं आपको बता दूं कितने प्रकार का, आप ध्यान देना, याद कैसे करोगे, मेन पॉइंट होता है याद करना, बताना नहीं। याद कैसे करोगे आप? पहाड़ पे जाता है तो नाइट्रोजन, समुद्र में जाता है तो नाइट्रोजन, ध्यान देना, पहाड़ पे जाता है तो नाइट्रोजन, समुद्र में जाता है तो नाइट्रोजन। जब बहुत गंभीर कंडीशन होती तभी हीलियम लगता है। गंभीर का मतलब समुद्र में बहुत ज्यादा नीचे चला गया, बहुत ज्यादा नीचे, तो हीलियम लगा। अब यहाँ पे भी गंभीर ही कंडीशन है, मरने वाला बेचारा है, तो बहुत ज्यादा क्या हीलियम लगा। यानी पहाड़ पर्वत और समुद्र में क्या होता है, नाइट्रोजन लग जाता है, समुद्र में बहुत गहराई पे हीलियम लगा देंगे और वेंटिलेटर पे तो वहाँ हीलियम देना है। यानी कभी भी इंसान को शुद्ध oxygen नहीं दिया जाता, शुद्ध oxygen का भार बहुत होता है, इससे फेफड़े पे चोट लग सकती है, इंसान की डेथ भी हो सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटा सा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा और समझ में बहुत अच्छे से आया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।